नमस्ते, Radhe Radhe, hello everyone, welcome to our channel Bioverse the universe of biology. तो जैसा कि आप सबको पता है कि मैं आपको Bsc 6th semester का पेपर फर्स्ट, जिसमें आपको cytogenetics, plantbreeding and nanotechnology के बारे में पढ़ना है, पेपर फर्स्ट पढ़ा रही हूँ, जिसमें मैंने आपको कई सारे लेक्चर्स ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं। आपके मैंने कई सारे ऑर्गेनेल्स के बारे में, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, पैराक्सिसोम्स, क्लोरोप्लास्ट, ये सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट हो गई हैं। अब जो हम आपकी स्टडी करने वाले हैं उसमें न्यूक्लियस के बारे में, न्यूक्लियस के बारे में आपको उसका जो, अ, अरेंजमेंट होता है उसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का, न्यूक्लियोप्लाज्म का और न्यूक्लियोलस, तीन पार्ट पाए जाते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस और न्यूक्लियोप्लाज्म। इन तीनों के बारे में डिटेल में पढ़ना है। देन उसके आगे आप क्रोमोसोम के बारे, बारे में पढ़ेंगे, कंपैक्शन ऑफ क्रोमोसोम पढ़ेंगे और उसके बाद आप पढ़ेंगे क्रोमोसोमल एबेरेशन के बारे में, जिसमें आपको स्ट्रक्चरल क्रोमोसोम और न्यूमेरिक, न्यूमेरिकल क्रोमोसोम के बारे में पढ़ना है। स्ट्रक्चरल क्रोमोसोम की अगर हम बात करें तो उसमें आपको कई सी-, सारी चीज़ें पढ़नी है। उसी तरीके से न्यूमेरिकल क्रोमोसोम में एनुप्लाइडी वगैरह के बारे में आपको पढ़ना है, नलिसोमी वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। तो सबसे पहले उसके लिए आपको न्यूक्लियस समझना जरूरी है कि न्यूक्लियस क्या होता है, कौन-कौन सी चीज़ें पाई जाती हैं, किस तरीके से वो साइज के बेसिस पे पाया जाता है, किस तरीके से वो नंबर के बेसिस पे पाया जाता है, क्योंकि यहाँ सबसे आपके क्वेश्चन बनते हैं। इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर इन notes के आपको पीडीएफ चाहिए होते हैं तो आप हमारा Telegram channel ज्वाइन करिए, जिस पे आपको इसके pdfs मिल जाएंगे। और अगर आप पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर हम बात करते हैं न्यूक्लियस को, तो एक बात आप जान जाइए कि इसे लैटिन वर्ड या ग्रीक वर्ड से डिनोट करते हैं, जिसे हम कैरियन कहते हैं। ठीक है, कैरियन का मतलब ही होता है न्यूक्लियस। ठीक है, कैरियन से डिराइव्ड है। अगर हम न्यूक्लियस की स्टडी की बात करते हैं तो उसे हम फिर देन कैरियोलॉजी कहेंगे। ठीक है, कैरियन, अ, न्यूक्लियस को बोला जाता है और इसके स्टडी को लॉग, लॉगस वर्ड जहाँ भी आए लॉजी, तो वो क्या हो जाता है कैरियोलॉजी, यानी कि वहाँ हम बात किसकी कर रहे हैं, किसी चीज़ के स्टडी की बात कर रहे हैं। अब थोड़ा सा हम इसके डिस्कवरी पे फोकस करते हैं। अगर हम इसके डिस्कवरी की बात करें तो इसको डिस्कवर करने वाले जो पहले साइंटिस्ट थे वो थे आपके रॉबर्ट ब्राउन। अब यहीं से एक नाम और आपको याद आना चाहिए, रॉबर्ट हुक, जिन्हें सेल का डिस्कवर कहा, डिस्कवरर कहा जाता है। इन्होंने इसको, अ, न्यूक्लियस को सेल में डिस्कवर किया था। उन्होंने देखा एक डेंस यानी कि घनी बॉडी जो है, आप सबको पता है कि न्यूक्लियस किस तरीके से पाया जाता है, ये आपका सेल होता है। ठीक है, इस तरीके से कोई भी सेल आप ले लीजिए, बीच में न्यूक्लियस आपका पाया जाता है। बीच में न्यूक्लियस कहाँ पाया जाता है ये भी आपको याद होना चाहिए कि एनिमल सेल में तो न्यूक्लियस कहाँ पाया जाता है, आपके सेंटर में पाया जाता है। ठीक है, लेकिन अगर वहीं हम प्लांट सेल की बात करते हैं तो प्लांट सेल में न्यूक्लियस पेरीफेरी पे पाया जाता है और पेरीफेरी पे यानी कि किनारे पे पाया जाता है। पेरीफेरी पे पाए जाने का रीज़न क्या है कि यहाँ पे वैक्यूल्स पाए जाते हैं। प्लांट सेल में बहुत बड़े-बड़े वैक्यूल्स पाए जाते हैं, जबकि एनिमल सेल में वैक्यूल्स नहीं पाए जाते हैं। और यही वैक्यूल्स पाए जाने की वजह से प्लांट सेल में एनिमल, अ, सॉरी न्यूक्लियस क्या होता है, पेरीफेरी पे पाया जाता है। अगर वहीं हम बात करें दूसरे साइंटिस्ट एक आते हैं स्ट्रासबर्गर। स्ट्रासबर्गर ने 1873 में इसके ओरिजिन के बारे में बताया कि न्यूक्लियस का ओरिजिन कहाँ से होता है। तो अगर हम इसके ओरिजिन की बात करें तो यहाँ पे लिखा गया है कि nucleus arised from pre existing nuclei. यहाँ पे भी आपने सेल के बारे में पढ़ा था, ओमनी सेलुला ई सेलुला, यानी कि कोई भी सेल अपने प्री एग्जिस्टिंग सेल, पहले से जो सेल प्रेजेंट है उसी से अराइज होता है। उसी तरीके से न्यूक्लियाई भी जो प्री एग्जिस्टिंग न्यूक्लियाई, पहले से जो न्यूक्लियाई प्रेजेंट है उसी से अराइज होती है, ठीक है। उसके बाद एक साइंटिस्ट आते हैं जिनका नाम है जे हैमरलिंग। अगर हम इनकी बात करें तो आप कैरियोटाइप के बारे में पढ़ेंगे, कैरियोप्लाज्म के बारे में पढ़ेंगे। अब यहाँ एसिटेबुलेरिया देख के आपको एक बात याद आ रही होगी कि मैंने आपको बताया था जब प्रोकैरियोट यूकैरियोट सेल के बारे में पढ़ा रहे थे तो वहाँ मैंने बताया था ये क्या है, एक, एक प्रकार का यूनिसेलुलर एल्गा है। यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर मतलब इसका पूरा बॉडी जो है एक ही आ, किसका बना होता है, सेल का, यूनिसेलुलर एल्गा है। और यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो एसिटाबुलेरिया एक टाइप का यूनिसेलुलर एल्गा है। इन्होंने इस पे क्या दिया है, कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स के बारे में, ठीक है, इसके न्यूक्लियस के इंडेक्स के बारे में बताया है। न्यूक्लियस को कंट्रोलिंग सेंटर ऑफ सेल या इसे आप ब्रेन ऑफ सेल भी एक तरीके से कह सकते हैं, ब्रेन ऑफ सेल। यहाँ सबसे क्वेश्चन बन जाता है कि कंट्रोलिंग सेंटर ऑफ सेल या ब्रेन ऑफ सेल किसे कहा जाता है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा न्यूक्लियस के बारे में जानेंगे उसके नंबर के बेसिस पे, ठीक है, कि उसके, उसमें कितने नंबर प्रेजेंट हैं, किस तरीके से उसका स्ट्रक्चर है, इसके बेसिस पे हम थोड़ा सा न्यूक्लियस के बारे में जानेंगे। अगर हम नंबर की बात करते हैं तो अगर हम बात करें कि अगर न्यूक्लियस प्रेजेंट है, ठीक है, और एब्सेंट है, ठीक है, तो सबसे पहले छोटा पार्ट है एब्सेंट वाला। एब्सेंट के बारे में हम जान लेते हैं कि अगर न्यूक्लियस एब्सेंट है, ठीक है, कहाँ कहाँ पे न्यूक्लियस आपके सेल में, ऐसा नहीं है कि हर सेल में न्यूक्लियस पाया ही जाता है। आपके सेल में, शरीर में, आपकी बॉडी में या कुछ ऑर्गेनिज्म की बॉडी में ऐसे सेल होते हैं जहाँ पे न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। जैसे कि अगर ह्यूमंस की बात करते हैं या जिनमें आरबीसी यानी कि ब्लड पाया जाता है, मैच्योर आरबीसी जो होता है, ठीक है, जो आरबीसी मैच्योर नहीं हुआ, देखिए कोई भी चीज़ बच्चा क्या होता है पहले छोटा सा बनता है, उसके बाद वो उसकी बॉडी ऑर्गन सब बनते हैं, तब वो मैच्योर बेबी एक बनता है। आप सब सुनते होंगे कि प्री मैच्योर डिलीवरी हो गई, यानी कि बेबी अभी मैच्योर नहीं हुआ था, अच्छे से उसके सारे ऑर्गन्स डेवलप नहीं हुए थे, उससे पहले ही डिलीवरी हो गई, सॉरी। तो उसी तरीके से अगर आरबीसी मैच्योर हो गया, प्री मैच्योर आरबीसी की बात नहीं की जा रही है कि मैच्योर आरबीसी जो आरबीसी पूरी तरीके से मैच्योर नहीं है उसकी बात नहीं की जा रही है, उसमें न्यूक्लियस पाया जाता है। लेकिन अगर मैच्योर आरबीसी की हम बात करते हैं तो वहाँ पे ये एब्सेंट होता है। ऑप्शन में आपसे पूछ सकता है कि आरबीसी इज एब्सेंट इन, अगर प्री मैच्योर दे दिया तब तो आपको लगाना है कि वहाँ पे न्यूक्लियस पाया जाता है, लेकिन अगर मैच्योर आरबीसी की बात कर रहा है तो यहाँ पे न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। उसी तरीके से प्लांट सेल में आपके ट्यूब, सीव ट्यूब्स पाए जाते हैं, तो सीव ट्यूब सेल में नहीं पाया जाता है। उसी तरीके से प्रोकैरियोट, आप सबको पता है कि प्रोकैरियोट में न्यूक्लियस क्या होता है, एब्सेंट होता है, इसी वजह से तो वो प्रोकैरियोट है, क्योंकि उसमें प्रिमिटिव कैरियन पाया जा रहा है, तो प्रोकैरियोट में ये एब्सेंट होते हैं। अगर अब हम प्रेजेंट की बात करें तो प्रेजेंट में ये यूनिन्यूक्लिएट हो सकते हैं, बाई न्यूक्लिएट। यूनिन्यूक्लिएट का मतलब सिंगल न्यूक्लियस पाया जाएगा, एक सेल में एक ही न्यूक्लियस पाया जाएगा। बाई न्यूक्लिएट का मतलब एक सेल में दो न्यूक्लियस पाया जाएगा। उसी तरीके से मल्टी न्यूक्लिएट एक ही सेल में कई सारे न्यूक्लियस पाए जाएंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं यूनिन्यूक्लिएट की, तो प्लांट और एनिमल को अगर हम डिवाइड करें तो प्लांट में अगर हम बात करते हैं तो जो प्लांट में सेल पाए जाएंगे वो कैसे होंगे, पेरिफेरल। ये बात मैंने आपको बताई थी, प्लांट में सेल कैसे होंगे। अगर ये सेल है एक तरीके का तो यहाँ बीच में ना पाके यहाँ किनारे पे पाए जाएंगे, पेरीफेरी किनारे पे पाए जाएंगे। उसी तरीके से अगर एनिमल सेल की बात करते हैं तो इस तरीके से एक एनिमल सेल है तो इसके सेंटर में न्यूक्लियस पाया जाएगा। कहाँ पे पाया जाएगा, सेंटर में न्यूक्लियस, इसी वजह से इसे सेंट्रल बोला जा रहा है। अब बाई न्यूक्लिएट की बात करें तो आप सब ने आपने जब इन्वर्टिब्रेट पढ़ा होगा तो अब जो इसके पहले आपके बीएससी फिफ्थ सेमेस्टर में ही आपने इन्वर्टिब्रेट पढ़ा और वहां पे पैरामीशियम के बारे में जरूर पढ़ा होगा। किसके बारे में, पैरामीशियम के बारे में। तो पैरामीशियम एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसमें दो तरीके का न्यूक्लियस पाया जाता है, वो साइज के बेसिस पे, ठीक है। एक माइक्रो होता है, आप सबने पैरामीशियम की बॉडी तो देखी है, ठीक है, कुछ इस तरीके से पैरामीशियम स्लीपर लाइक एनिमोलिक्यूल्स है, ठीक है, इस तरीके से ऑर्गेनिज्म पाया जाता है, ठीक है। तो इसमें न्यूक्लियस क्या होता है, मान लीजिए न्यूक्लियस है एक बड़ा और एक छोटा, ठीक है, ये हो गया आपका माइक्रो न्यूक्लियस और ये हो गया मैक्रो न्यूक्लियस, ठीक है। अब दोनों के अलग-अलग फंक्शन है। जो माइक्रो न्यूक्लियस है वो कैसा होता है, डिप्लॉयड होता है, यानी कि टू एन। आप सबने हैप्लॉयड डिप्लॉयड के बारे में पढ़ा होगा। तो ये कैसा होता है, डिप्लॉयड होता है, यानी कि टू एन होता है और ये रिप्रोडक्शन का काम करता है। और वहीं अगर हम इसके मैक्रो न्यूक्लियस, बड़े न्यूक्लियस की बात करें तो ये पॉलीप्लॉइड होता है और वेजिटेटिव, अ, ऑर्गन की तरह वर्क करता है। अब मल्टी न्यूक्लिएट की बात करें तो दो टर्म आपने सुना होगा, एक होता है सिंसाइसियम, हर जगह आता है, और सीनोसिटिक। इसमें क्या होता है, मान लीजिए ये कोई सेल पाया जा रहा है, ठीक है, तो इसमें न्यूक्लियस इस तरीके से कई सारे न्यूक्लियस पाए जाएंगे, कुछ पेरीफेरी पे पाए जाते हैं, कुछ बीच बीच में, इस तरीके से कई सारे न्यूक्लियस पाए जाएंगे। तो इसे क्या कहा जाएगा, मल्टी, इसलिए मल्टी का मतलब कई सारे, मल्टी न्यूक्लिएट ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो अगर सिंसाइसियम वर्ड आता है तो ये एनिमल में पाया जाता है। दोनों का मतलब है मल्टी न्यूक्लिएट, चाहे वो सिंसाइसियम हो या सीनोसिटिक। लेकिन अगर एनिमल में पाया जा रहा है तो उसे हम सिंसाइसियम कहेंगे, और अगर प्लांट में पाया जा रहा है तो उसे हम सीनोसिटिक कहेंगे। सिंसाइसियम की बात करें तो आपके स्केलेटल मसल्स में एक आपका प्रोटोजोन पाया जाता है जिसे ओपाइलिना के नाम से जाना जाता है। आप सबने अपने प्रैक्टिकल में जरूर देखा होगा। वहां पे क्या होता है, सिंसाइसियल यानी कि मल्टी न्यूक्लिएट, अ, क्या पाया जाता है, आपका न्यूक्लियस पाया जाता है। और वहीं अगर सीनोसिटिक की बात करें तो वुकरेरिया एक वाउचेरिया, सॉरी वुकरेरिया नहीं, वुकरेरिया बैंक्रॉफ्टी तो आपके एनिमल्स का हो गया प्रोटोजोन। वाउचेरिया एक, अ, क्या पाया जाता है, एल्गी, वाउचेरिया जो एल्गी है, ठीक है, ये आपके इसमें, और कोकोनट का जो एंडोस्पर्म है, जो हमारे एडिबल कोकोनट होते हैं उनका जो एंडोस्पर्म है, जो वाटरी रीजन है, उसमें न्यूक्लियस कैसा होता है, मल्टी न्यूक्लिएट होता है। अगर हम यही बात करें इसके शेप की, ठीक है, कि न्यूक्लियस का शेप किस तरीके का होता है, तो इसका शेप वेरी कर सकता है, डिपेंड करता है कि सेल, ठीक है, कैसा सेल है। अब शेप इसका वेरी कर सकता है, किसी में राउंडेड हो सकता है, किसी में स्फेरिकल हो सकता है, किसी में इलोंगेटेड हो सकता है, किसी में फ्लैटेंड हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि सेल कैसा है, कौन सा सेल है, उसके हिसाब से इसका साइज, सॉरी, इसका शेप वेरी कर सकता है। अगर ब्रांच न्यूक्लियाई की बात करें तो जो आपके ग्लैंडुलर सेल होते हैं, ग्लैंडुलर सेल के बारे में आप सबने सुना होगा, वहां पे आपकी न्यूक्लियाई कैसी होती है, ब्रांच्ड, मतलब ब्रांचिंग उसमें पाई जाएगी, इस तरीके से ब्रांचिंग पाई जाएगी, ठीक है। अगर आप सबने डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स के बारे में, व्हाइट ब्लड सेल्स या जिसे हम ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं, ल्यूकोसाइट्स, ठीक है, व्हाइट ब्लड सेल्स या ल्यूकोसाइट्स के बारे में आप सब जानते हैं। इसे हम आपका इम्यून सिस्टम यहीं से रेगुलेट होता है, जो आपके इम्यून सेल्स पाए जाते हैं वो डब्ल्यूबीसी ही होते हैं। ये कैसा होता है, दो टाइप का होता है, आप सबको पता है, ग्रेनुलर होता है, ए ग्रेनुलर होता है। इसमें भी कई सारे टाइप पाए जाते हैं आपके, ठीक है, इओसिनोफिल, बेसोफिल, एसिडोफिल्स, उसके बाद मोनोसाइट, बी लिम्फोसाइट्स, ठीक है, ये पांच टाइप इसमें पाए जाते हैं। इसका शेप कैसा होता है, इरेगुलर होता है, दैट मीन्स ये शेप चेंज करता रहता है, कोई फिक्स शेप ही नहीं है इसका, जब जैसी जरूरत पड़ी तो वो ऐसा अपना शेप चेंज कर लेता है, जैसे कि आप सबने अमीबा में देखा होगा कि उसका शेप चेंजेबल होता है। अगर हम वहीं इसके साइज की बात करते हैं, ठीक है, कि साइज कैसा होता है, तो साइज न्यूक्लियस का वेरिएबल है, मतलब ये भी चेंजेबल है, चेंजेबल या वेरिएबल है, चेंज हो सकता है। जनरली देखा जाता है फाइव से थर्टी माइक्रॉन तक पाया जाता है। अगर न्यूक्लियस के साइज की हम बेसिस पे बात करें तो ये जो एक्टिव सेल्स होते हैं, यानी कि जो सेल वर्किंग होते हैं, जो सेल प्रोसीजर में होते हैं, उनका न्यूक्लियस कैसा होता है, बड़ा होता है, लार्जर होता है। वहीं जो, अ, रेस्टिंग सेल होते हैं, यानी कि जो वर्क नहीं कर रहे, जो फंक्शन नहीं कर रहे हैं, उनका सेल स्मॉलर होता है। यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनने के चांसेस रहते हैं। अब हम बात करने वाले हैं स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस पे, ठीक है। अगर हम न्यूक्लियस के स्ट्रक्चर की बात करें तो न्यूक्लियस का जो स्ट्रक्चर है वो मेनली चार पार्ट से मिलकर बना हुआ है, ठीक है, मेनली चार पार्ट से मिलकर बना हुआ है। अगर सॉरी उन चार पार्ट की हम बात करते हैं तो वो चार पार्ट हैं आपके क्या क्या, मेनली पहला सबसे आउटर मेम्ब्रेन जो न्यूक्लियस पे पाया जाता है वो आपका यहाँ पे मेम का मतलब है मेम्ब्रेन, ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन सबसे आउटर पार्ट होता है, इसे हम न्यूक्लियर इन्वेलप या कैरियोथीका, न्यूक्लियस का ऊपर का थीका, ठीक है, इन नामों से जानते हैं। तो अगर आपको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दे दे, न्यूक्लियर इन्वेलप दे दे, कैरियोथीका दे दे, दैट मीन्स ये आउटर मेम्ब्रेन की बात कर रहा है न्यूक्लियस के। दूसरा पार्ट पाया जाता है न्यूक्लियर सैप, जिसे हम न्यूक्लियोप्लाज्म या कैरियोलिम्फ के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। थर्ड पार्ट होता है न्यूक्लियोलस, ठीक है, और फोर्थ पार्ट न्यूक्लियोलस में आपके क्रोमेटिन थ्रेड या क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, जो कि क्या है आपका hereditary material, hereditary material generally ये क्या है, इसमें आपका डीएनए पाया जाएगा।
जो कि क्या करता है, आपके इंफॉर्मेशन को, जो आपके पेरेंट्स के इंफॉर्मेशन है, जो आपकी सॉरी डीएनए में जो इंफॉर्मेशन पाया जाता है वो आप में ट्रांसफ़र होता है। थोड़ा सा अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखने की कोशिश करें तो इस, अगर इसके स्ट्रक्चर की हम बात करते हैं तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से पाया जाता है। एक हम स्फेरिकल टाइप का लेके देखते हैं, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो ये स्फेरिकल एक स्ट्रक्चर लिया है हमने, ये आप देख सकते हैं एक न्यूक्लियस पाया जा रहा है, ठीक है, ये गोल सा न्यूक्लियस पाया जा रहा है। और इसकी जो बाहर की मेम्ब्रेन है, ठीक है, बाहर की मेम्ब्रेन, इसे हम क्या कह रहे हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, जो कि क्या करती है आगे चल के फिर आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को बनाने का भी काम करती है, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को बनाने का भी काम करती है। जब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बताया था मैंने तो बताया था कि न्यूक्लियस से भी ये एराइज होते हैं, ठीक है, इसको बनाने का काम करती है। अंदर का जो इसके मटेरियल है देन पूरा भरा हुआ, ठीक है, ये पूरा भरा हुआ अगर इसको आप इस तरीके से डॉट डॉट मैनर में दिखाया जाता है तो इसे हम क्या कह रहे हैं, इसे हम न्यूक्लियोप्लाज्म कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म कह रहे हैं, ठीक है। और बीच में यहाँ सेंटर में जो स्ट्रक्चर पाया जा रहा है उसे हम न्यूक्लियोलस कह रहे हैं। और न्यूक्लियोलस के बीच बीच में क्रोमेटिन पाया जाता है जो कि फिर कंडेंस होके यानी कि घना होके क्रोमोसोम को बनाने का काम करता है, क्रोमोसोम। और इसी क्रोमोसोम पे आपके क्या पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से इनका स्ट्रक्चर पाया जाता है। अब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच में ये जो स्पेस पाया जा रहा है, इसके आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस पाया जा रहा है उसे हम पेरी न्यूक्लियर स्पेस के नाम से जानते हैं, ठीक है। किस नाम से जानते हैं, आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस पाया जा रहा है उसे हम पेरी न्यूक्लियर स्पेस के नाम से जानते हैं। और इनके बीच बीच में ये न्यूक्लियर प्लग, ठीक है, न्यूक्लियर प्लग पाए जाते हैं और ये न्यूक्लियर पोर, ठीक है, न्यूक्लियस में पोर पाए जाते हैं, न्यूक्लियर पोर, जो कि किसमें हेल्प करते हैं। आप सबने अभी तक पोर के बारे में कहाँ कहाँ पढ़ा, इंटीग्रल प्रोटीन पोर कहाँ पाया जाता है, आपके माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में मैंने आपको वहाँ पे पोर बताया था जो किसमें हेल्प करता है, ट्रांसपोर्टेशन में। उसी तरीके से ये भी क्या करता है, ट्रांसपोर्टेशन में इस तरीके से किसी चीज़ को आने में जाने में क्या करता है, हेल्प करता है, इसीलिए ये पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे स्ट्रक्चर आपके किस में पाए जाते हैं, न्यूक्लियस में पाए जाते हैं। अब कल के लेक्चर में हम देखेंगे, आज के लेक्चर में इतना ही है, कल के लेक्चर में हम देखेंगे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर, न्यूक्लियो न्यूक्लाज्म का स्ट्रक्चर, न्यूक्लियोलस का स्ट्रक्चर और किस तरीके से ये कितने पार्ट से मिलकर बने होते हैं और फिर इनका फंक्शन क्या होता है, इतनी चीज़ों के बारे में कल हम देखेंगे। आज के लेक्चर में ही बस इतना ही। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप उसे पूछ सकते हैं, हम उसे रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you everyone.